वेलकम टू मैचैनल आज मैं मैं मैक्रो मिरर का बहुत खुबसरा सर डिजाइन अपिसा सेयर करने वाली हूं यह इसको बनाने के लिए हमें एक बंडल क्रीम किलर का मैक्रों एक बंडल पिंग किलर का मैक्रों 46 पीस वाइट किलर के बीट्स एंड 44 पीस रेट किलर के बीट्स 12 बेल्स वाइट किलर के और एक 10 इंच का हर्ट सेप रिंग 10 इंच का मीरर एक 3.5 इंच का रिंग और लाइटर और सीजर की जरूद पड़ी है तो चलिए इससे बनाना सुरू करते हैं पहले मैं इस 3.5 इंच के रिंग में यह पिंग लर का मैक्रम को अटाच कर लूँगी यह मैंने 5 मिटर का मैक्रम लिया है ऐसा हम 12 मैक्रम को यहां पर अटाच करेंगे अब हम 2 कॉड इधन से छोड़ेंगे और 2 कॉड इधन से छोड़ेंगे और Very notebook नउट लगा लिया है कि मैने यहां पर शर्वार इने थे ह होडल से ठोड़ेंगे और 2 कॉड इधन से छोड़ेंगेрий рशेच के जीग और सिम्पल नॉट लगाएंगे इंगे यहां पर फाइब जायंगे और इसको इस तरह से, ट्रेंगल सेफ में यह नोट लगाते जाहेंगे, दो-दो थाको ठोड़यमा ओफिर नोट लगाते जाएंगे कि मैंने यहां से दो दुपा कॉट छोड़ते गई हूं और यह फिर यह ट्राइंगल सेप में यहां तक बना के त्यार कर लिए हूं एक एक नौट तक फिर हम अभी यहां से यह वाला कॉट उठाएंगे और इस कॉट के उपर सारे कॉट को पाइप इन कर देंगे इस तरह से देखिए मैंने सारे कॉट को फाइप इन कर लिया है इस साइट से अब इस वाले कॉट में हम एक क्रीम क्लर को कॉट अटेज करेंगे इस तरह से हम एक क्रीम क्लर को कॉट अटेज करेंगे हम इस तरह से देखिए यहां पर मैंने कॉट अटेज किया है और इस कॉट को हम इसके उपर पाइप इन करेंगे यह वाला कॉट एक बार पाइप इन करेंगे दो बार और दो वाला कड को इसके उपर पाइप इन करेंखिए इस तरह से मैंने इसको पाइपिं किया है अब यह वाला कॉट के ऊपर भी यह दोनों को पाइप इन कर जाएंगे अर्चे और यह पैपिन करते हुए हम यहां तक से ले जाएंगे इसी तरह से इस सारे कोट को पाइपिन करेंगे देखिए इसी तरह हम सारे कोट के उपर वन बाइवाइन करते हुए पाइपिन कर देंगे इसी तरह हम इस सारे कोट के उपर वन बाइवाइन करते हुए यहां तक पाइपिन कर देए मैंने दोनों तरफ यह डिजाइन बना कर त्यार कर लियाँ अब रभब वन जाए पत कर देए तब हम यह क्रीम कलर का कॉट है इसको यहां से कट कर देंगे और पीछे के और इसको पेस्ट कर देंगे देखें मैंने यहां पेस्ट कर लिया है अब हम यह वाला कॉट लेंगे फर्स्ट वाला कॉट लेंगे और सेकेंड वाला कॉट को इसके उपर पाइपिन करेंगे एक उपर से लेंगे और एक बार अन्दर से पर मैंने उपर से लिया और एक बार अन्दर से इस तरह करके हम 12 इसको घुण कर लेंगे 12 ताइम अब हम यहां से यह वाला قोट लेंगे इससे अी हम मूति डाल दियंगे फिर हम यह वाला कॉट को इस तरह इसके उपर पाइप इन करेंगे यह वाला मोती वाला कॉट इसके उपर पाइप इन किया मोती वाले कॉट को पाइप इन करने के बाद यह साथ वाला दो कॉट भी इसके उपर पाइप इन कर देंगे यह पहला कॉट और यह दूसरा कॉट इस तरह से फिर इसको इस तरह से घुमाते हुए हम यह दो कॉट यहाँ वाले दो कॉट है उसको छोड़ देंगे और इसको इस तरह से घुमाता वए फिर हम इसके उपर पाइप इन कर लेंगे कि अब यह हमारा इस वाला कॉड़ को हम a Wissenschaft करें तक है इसको फिर हम एक उपर से और एक अंदर से लेकर 12g Inc लेंगे मर्ट यसे वह बनाया था 12g वी ऐसा ही इसको पाइपिन कर लेंगे झाल झाल जाल दर्य करिया है यह जो फरस्ट काड रूँछा है यह वाला कॉर्ड इसमसें हम एक मोटी डला काड़ हम fl दर उप daw do अब 2 एक्स्ट ओर लेंगे और इसको पर पाइपिन कर देंगे इस तरह से इसको हम घुमाते हुए फीर इसको ये वाला कॉड को पाइपिन करेंगे और पीर एक मोती डाल लेंगे फीर इसको ऐसे ही डिजाइन को ऐसे घुमाना हाyan झाल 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 कि देखिए मैंने एक तरफ यह वाला डिजाइन बना लिया है उसी तरह हम यहां दूसरे तरफ भी डिजाइन बना लेंगे यह फर्स वाला कॉड उठाकर इस पर पाइप इन करेंगे और फिर दो कोड ठोड़ते जाएंगे पाइवी जैसे मैंने दो कोड दो कोड छोड़ दिया घू रहा हम सेम conserve इथर भी डिजाइन बना के बल्कुल तियार करेंगे देखिए मैंने एक तरफ यह वाला डिजाइन बना लिया अब दूसरी तरफ भी हमें this subt बिए फस्ट वाला कॉड लेकर इसके उपर पाइप ěन इपयार कर लिए कि दिक्षे मैंने डूना फिर्ण हम पोन खोलेंगे सिंहार अग्लिआ Цंट Sh Simone इस तरह से फिर हम यहां से दो कोड लेगे और दो कोड ये वाला लेगे फिर एक नोट लगा लेगे वैसा ही हम इधर से भी कर लेगे झाला लेगे वाला लेगे झालो लेगे Anthony झाल झाल देखिए मैंने 1,2,3,4,2 और 1 का डिजाइन बना के त्यार कर लिया है अब हम यहां से एक कॉज उठाएंगे और सारे कॉज को इस पर पाइपिन कर देंगे अब हम यह वाला कॉज उठाएंगे और सारे कॉज को इसके उपर पाइपिन कर देंगे अब हम यह वाले बीच वाले कॉज को भी एक दूसरे को पाइपिन कर देते हैं तक यह डिजाइन फिक्स हो जाए यह अब हम मारा यह एक्स्ट्रा कॉज इसे सारे कॉज कर देंगे यह गह shot का और सीच के और पेस्ट कर देंगे सब्सक्राण के देर पेस्ट कर दिया अब हम यहांसे कोज और यह उट मैसे कर देंगे अब हम ये दोनों कोट के ऊपर ये तीसरे वाले कोट को पाइप इन करेंगे अब हम ये तीनों कोट के ऊपर ये चौथे वाले कोट को पाइप इन करेंगे अब ये चारों कोट के ऊपर पाच वाले कोट को पाइप इन करेंगे अब ये पाच्व कॉट के उपर ये स्टिक्स वाले कॉट को पाइप इन करेंगे अब हम यहाँ पर ये वाला कॉट को इधर से पाइप इन करेंगे ये कॉट को यह से छोड़ देंगे अब हम दूसरे कॉट को इधर से पाइप इन करेंगे और ये कॉट को फिर यही पर छोड़ देंगे अब हम यहाँ से तीसरा कॉट उठाएंगे और फिर पाइप इन करेंगे इस तरह से फिर यह कॉट को भी यही पर छोड़ देंगे फिर इसमें से भी दूसरा कॉट उठाएंगे और फिर पाइपिन करेंगे यही प्रोसेसर में करना जब तक कि हमारे पास एक कॉट ना बच रहे फिर यह वाला कॉट उठाके इसमें उपर पाइपिन करेंगे दिखिए अब हमारा एक कोड बच गया है अब हमारे इस वाले कोड को हम इसमें से इंसेट करेंगे यहां में से इसमें से इंसेट करना है अब हम इसमें एक मोती डालेंगे इसमें मोती डालने हुआ इसके उपर हम एक बार इसको पाइपिन करेंगे अब हम यह वाला कॉड उठाएंगे इसके उपर इसको पाइपिन करेंगे और इस कॉड में मोती डालने है फिर यहां से यह वाला कॉड उठाएंगे और यह तीनों कॉड को पाइपिन करेंगे अब यह वाला कॉड उठाएंगे अब यह चारो कॉड को इसके उपर पाइपिन करेंगे लास्ट वाले कॉड में मोती इंसर्ट करना है अब इस तरफ एक तरफ तो ऐसा डिजाइन बना लिया अब इस तरफ दूसरे तरफ भी ऐसा ही डिजाइन बना कर त्यार कर लेंगे तेकि मैंने दोनों तरफे डिजान बना कर तयार कर लिया है अब ये दोनों कॉड में हमें हमें एक मोटी डालना है देखिए जमेन यहां पर ये दो लोनों कॉड को हम यहां से यह वाला मोटी से इंसर्ट करके बहार निकलेंगे देखिए वाला मुटी इस तरह से हमें अट्राज करना यहां पर ताकि यह डिजाइन इस तरह सेट हो जाए जासे हमारा डिजाइन बनकर त्यार हो गया अब मैं टेल इंज का हाट सेट का रिंग ले रही है तो इस रिंग को पहले हम लिए चार कॉट इसमें अटैज करेंगे चारो कॉट को इस रिंग में अटैज करेंगे अब इसके बाद वाले ये साइड वाले वी कॉट को चार कॉट इस साइड है हमारे साम पास और चार कॉट इस साइड है दोनों साइड वाले चार्चर कॉट को इसमें अटैज करेंगे करके देखिए फ्रेंड हमने यहां पे सारे कॉट को अटैज कर लिया है अब हम यह टेनिज का मिरर ले रहें इसको यहने आपे अटैज कर देगी और यह सारे कॉट को भी इने हाथे अटैज कर देगे वान वाई वान करते हुए दिखिए इस तरह से यह सारे कॉट को यहां पे अटाज कर देगे झाल झाल इस तरह से हम सारे कॉट को यहां पर अटाइच कर देंगे इसे अटाइच करते समय हम थोड़ा मैकरम को लूज रखे लिए देख़िया हैं इкі नियुकंच कर लिया अपर फें यहां पर उपर कोड मैं और वहाला इस ऐस साईड़क अटाइच नियुक्त इस तरह से और रही झाल झाल दिकित री कोड मैंने इस सेड अटाइज कर लिया है अब री कोड हम इस सेड अटाइज करेंगे अब हम यह फर्स्ट वाले कोड को उठाएंगे और इस कोड के ऊपर सारे कोड को पाइप इन कर देंगे यहां तक झाल अब हम यहां पे एक कोड यहां पे क्रीम कलर का डू मीटर करेंगे और ऐसा ही डिजाइन हम नीचे भी बना लेंगे एस सारे कोड के यह पाइप्ट करेंगे इस से मैंने यह फर के बना यह फर बना लेंगे देके प्रेंद पर यहां तक जैसे उपर हमारा डिजाइन था वैसा ही हमने सेम तो सेम बना कर त्यार कर लिया है अब हम क्या करेंगे यहां से सेंटर से टू कोड इधर से टू कौड इधर से लेंगे और फिर एक सिम्पल नॉट लगाएंगे और हम वान तू थ्री फिर ट्री टू वं का एक नॉट कर तरह हूं एक इधर से और एक इधर से नॉट लगाएंगे वान टू थ्री फिर टू और वन का एक डिजाइन बनाकर त्यार करेंगे अल्वर याओ बनाकर त्यार करेंगे वान टू है कि अल्वर्टोट से लगा है वान टू है उल्वर बनाकर पाला करेंगे। झाल झाल देखिए मैंने 1,2,3, fit 3, 2,1 का एक design बना कर त्यार कर लिया तो हम यहाँ पर एक और नॉट लगा देंगे इस तरह से अब हम यहाँ से फर्स्ट वला कॉट उठाएंगे और यह बाकी सारे कॉट को इसके उपर पाइपिन कर देंगे इसके उपर हम पाइपिन करते जाएंगे फिर हम यहाँ से एक और कॉट उठाएंगे और इस सारे कॉट को इसके उपर पाइपिन कर देंगे फिर हम इधर से एक कॉट उठाएंगे और जैसे मैंने यहाँ पर दो लाइन पाइपिन किया वैसे ही हम दो लाइन पाइपिन कर देंगे पाइपिन कर देंगे अब हम यह वाले बीच वाले दो कॉट में एक मूती डालेंगे वाया पर एक सिंपल लात लाए ने अपर लाइन पाइपिन कर देंगे अब हम यहां से कॉट को कट करेंगे और यहां पे बैल अटेज करेंगे करेंगे यहां भी बैल अटेज करेंगे झाल झाल देखिए मैंने सारे बैल यहां पर टाइच करके तयार कर लिया है अब हम यहां पर यहां पर कॉट को पिंक लखे कोट को यहां पर पेस्ट करेंगे और एक एक वर हम स्कॉट को यहां से उपर से लेंगे और एक वर अंदर से लेते हुए यह पूरा इसको कभर करना है इस तरह से फिर एक वर हम इसे उपर से लेना है फिर एक वर अंदर से लेते वे इसको कुरा कभर कर देगे इसको कुरा कभर कर देगे इस तरह से झाल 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 देखिए जैसे इस तरफ मैंने डिजाइन बना कर त्यार कर लिया उसी तरफ यहां से फिर हमें कॉट क्रीम कलर का कॉट आटाज करकी जैसे हैं डिजाइन इस तरफ भी बना के त्यार कर लेना है देखिए फ्रेंट्स मैंने दुनों तरफ यह सेम टू सेम डिजाइन बना कर त्यार कर लिया है अब यह वाला जो पार्ट है यह वाला जिटेरिंग है इसको हम पिंक कलर के कॉट से कवर करेंगे इसके लिए मैंने टूपून टू मीटर का एक पउड लिया है इसको इस तरह से फिर अंदर के और से लेके इस तरह से करते हुए इसको पूरे रिंग को कभर कर देंगे झाले को कर देंगे कि मैंने कवर कर दिया इसको अब हम इसको टांड करेंगे कि पिछे टांड करके हम क्रीम करके कॉट लिया है मैंने एक टू मिटर का अब हम इसको इस तरह से और इस मोती से इस मोती वे फिर इस मोती से इस मोती करके यह मिरर को फुला कवर कर देंगे ताकि यह गिरे नौ झाल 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 मैंने इस तरह से अटेच कर दिया है यह मीरर को यह हमें ब्लूज रखना है यह इस कोड को ब्लूज करके इसको बातना है देखिए मेरा मीरर बनका पिल्कुल तयार हो गया है आप देख सकते हैं अब यह बहुत उच्छा लगा देखने में मैंने यहां पर बास्केट अटेच नहीं किया है अगर आप चाहें तो यहां पर आप 3 इंच का यह 3.5 इंच का बास्केट अटाज कर सकते हैं इसी कॉर्ट से यह जो हमारा कॉर्ट था 12 कॉर्ट इसी 12 कॉर्ट से हमें नीजे में अगर आप चाहें तो बास्केट कॉर्टाज कर सकते हैं बाकी सब हमारा सिम बनेगा चलिए फ्रेंड्स अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक किजे